बच्चों, अब हमारे सामने एक उदाहरण और है, उदाहरण क्रमांक 31। इसमें हमें दो संख्याएँ दी हुई है, दो एक्स धन वाई, और इस संख्या में हमें गुणा करना है तीन एक्स ऋण पाँच वाई का, तीन एक्स ऋण पाँच वाई, दो एक्स धन वाई गुणा तीन एक्स ऋण पाँच वाई। इन्हें हम इस तरह से लिखें जैसे गुणा के लिए हम लिखा करते हैं, दो एक्स धन वाई गुणा तीन एक्स ऋण पाँच वाई। इसे हम विस्तारित करके लिखें क्योंकि इसमें निर्देश हमें दिया हुआ है, संकेतों की सहायता लेकर हल कीजिए। तो हम इन्हें फिर से लिखें एक बार, दो एक्स धन वाई और इसमें हमें गुणा करना है तीन एक्स ऋण पाँच वाई का। आपको याद होगा कि इन दोनों संख्याओं में दो पद हैं और यदि हम इनको पहला और इसको दूसरा पद मान लें, इसको पहला इसको दूसरा पद मान लें, तो पहले इन दोनों का गुणा, फिर इन दोनों के गुणनफल का योग और फिर इन दोनों का गुणा। इसे हम संकेतों से इस प्रकार दर्शाएँ जिससे हमें पता चले कि हमें किनका किनका गुणा करना है। तो पहले तो y और पाँच ऋण पाँच वाई का गुणा करेंगे, फिर हम दो एक्स और ऋण पाँच वाई का गुणा करेंगे और उसमें हम जोड़ेंगे तीन एक्स और y का गुणनफल। इसे भी हम इस तरह से तीर के निशान से प्रदर्शित कर दें और फिर एक पद हमें और मिलेगा जो इन दोनों के गुणनफल से हमें प्राप्त होगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं। हम यहाँ से शुरू करें तो हमें जो एक पद मिलने वाला है y गुणित ऋण पाँच वाई, ये हमें प्राप्त होगा ऋण पाँच वाई का वर्ग। इन दोनों का गुणा करें हम तो दो एक्स गुणित पाँच वाई बराबर दस एक्स वाई मिलेगा, जो कि ऋणात्मक होगा, क्योंकि इस पाँच वाई के पद का मान ऋणात्मक है और इसका धनात्मक है, तो जो हमें परिणाम मिलेगा वो ऋणात्मक होगा। तो हम इसे लिखें दो गुणित पाँच ये दस हुआ और x गुणित वाई एक्स वाई हुआ और इस पूरे पद का चिन्ह है ऋण। अब इन दोनों का आप गुणा करें तो आपको मिल रहा है तीन एक्स गुणित वाई, दोनों पद धनात्मक हैं इसलिए इनका गुणनफल भी धनात्मक होगा, तो हमें प्राप्त होगा तीन एक्स गुणित वाई यानी तीन एक्स वाई, और आप इसे लिखें धन तीन एक्स वाई। एक पद हमें और मिलने वाला है जो इन दोनों के गुणा करने पर मिलेगा। आप देख रहे हैं कि यहाँ दो एक्स है और यहाँ तीन एक्स है, इनको गुणा करने पर आपको छः एक्स वर्ग मिलेगा जो कि धनात्मक होगा।
अब आप ध्यानपूर्वक देखें तो आपको दिख रहा है कि यहाँ जो बीजांक है वो एक्स वर्ग है, यहाँ एक्स वाई है, यहाँ एक्स वाई है और यहाँ वाई का वर्ग है। आप देख रहे हैं ये दोनों पद सजाती हैं और इन्हें हम हल करके लिख सकते हैं। तो हमें जो परिणाम मिलेगा वो ये होगा छः एक्स वर्ग जो कि धनात्मक है, धन तीन एक्स वाई ऋण दस एक्स वाई बराबर आप लिख सकते हैं ऋण सात एक्स वाई। ये आप जानते हैं ऋण सात कैसे आ रहा है। फिर अंतिम पद जो हमारे पास बचा है ऋण पाँच वाई वर्ग। तो बच्चों ये हल है आपका, जो संख्याएं आपको दी हुई थी दो एक्स धन वाई गुणित तीन एक्स ऋण पाँच वाई, इनका गुणनफल आपको इस रूप में प्राप्त होगा छः एक्स वर्ग ऋण सात एक्स वाई ऋण पाँच वाई वर्ग। इस उदाहरण को आप खुद से भी एक बार अपने साथियों के साथ मिलकर हल करिए और आप देखिए कि ये चीज़ें कैसे आगे बढ़ती हैं। कहीं दिक्कत हो तो आप अपने शिक्षक से बात कर सकते हैं।